नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे October 2021 के टॉप 35 Current Affairs के क्वेश्चन को, और इस मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन है सारे इस वीडियो में हमने लिए हैं। और आज के इस वीडियो का टारगेट है 500 लाइक का। 500 लाइक कंप्लीट हो रही, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी Telegram ग्रुप पे, जिसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सोलहवें जी ट्वेंटी सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता किस देश ने की? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी इटली। ठीक है, तो जो सोलहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन है ये इटली में हुआ है 30 और 31 October 2021 को। जी ट्वेंटी की बात करें तो ये 19 देश और यूरोपीय यूनियन का समूह है। ठीक है, यूरोपीय यूनियन प्लस 19 देश, और इसमें भारत भी इसका हिस्सा है। इसका फॉर्मेशन हुआ था 26 सितंबर 1999 को। और जो जी ट्वेंटी का सत्रहवां सम्मेलन होगा यह हुआ इंडोनेशिया में। ठीक है, और जो अठारहवां सम्मेलन होगा ये होगा भारत में। अठारहवां आपको याद रखना है 2023 में होगा भारत में। 2021 में कहाँ पर हुआ है? ये हुआ है इटली रोम में। ठीक है, रोम इटली में। 2022 में होगा इंडोनेशिया में जो कि सत्रहवां होगा, और अठारहवां होगा भारत में 2023 में जी ट्वेंटी का सम्मेलन। ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के फिर से गवर्नर कौन बने हैं? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी शक्तिकांत दास। तो देखिए शक्तिकांत दास जो है आरबीआई के गवर्नर थे, इनको फिर से रीअपॉइंट किया गया है, यानी कि इनका टेन्योर जो है, इनका जो अवधि, इनकी जो अवधि है उसको बढ़ाया गया है तीन साल के लिए। तो ये फिर से गवर्नर बन गए हैं दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को आरबीआई के। ठीक है, देखिए आरबीआई की फुल फॉर्म होती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। भारत में जितने भी बैंक हैं उन सभी को रेगुलेट आरबीआई द्वारा किया जाता है। इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये कौन से क्रम के आरबीआई के गवर्नर हैं। नेक्स्ट है, फेसबुक कंपनी ने अपना नाम बदलकर नया नाम क्या रख दिया है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी मेटा। ठीक है, तो फेसबुक ने अपना नाम चेंज करके आप रख दिया है मेटा। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फेसबुक के फाउंडर कौन है? मार्क जुकरबर्ग। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 2004 में फेसबुक की स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय है कैलिफोर्निया यूएसए में। ठीक है, इसके फाउंडर और सीईओ है मार्क जुकरबर्ग। नेक्स्ट है, किस देश ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी का परीक्षण किया? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इसका परीक्षण किया है साउथ कोरिया ने। साउथ कोरिया, ठीक है, साउथ कोरिया ने अपना पहला इंडिजीनियस यानी कि स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट जिसका नाम है नूरी का परीक्षण किया। हालांकि इसका परीक्षण सफल नहीं हुआ, ये फेल हो गया था, लेकिन आपको इसका नाम रखना है नूरी एक रॉकेट है जिसका परीक्षण जो है साउथ कोरिया ने किया था, नॉर्थ कोरिया ने नहीं। ठीक है, और साउथ कोरिया की राजधानी क्या है? सियोल जो है इसकी राजधानी है। वर्तमान में साउथ कोरिया के प्रधानमंत्री हैं किम बो क्यूम और राष्ट्रपति हैं मून जे इन। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, किस राज्य में देश की पहली आईवीएफ तकनीक से बन्नी भैंस के बछड़े का जन्म हुआ है? तो देखिए बन्नी भैंस के बछड़े का जन्म हुआ है ऑप्शन नंबर बी गुजरात में। ठीक है, तो ये एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। बन्नी भैंस जो है ये है बन्नी भैंस और इसके आईवीएफ तकनीक से ये बनी है। आईवीएफ यानी कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। ठीक है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन तकनीक से जो है पहली बन्नी भैंस के बछड़े का जन्म हुआ है वह है गुजरात में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है।
नेक्स्ट है, भारत का पहला एरोमेटिक गार्डन सुरभि वाटिका का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी हल्द्वानी में, ठीक है। हल्द्वानी कहाँ पर है? उत्तराखंड में स्थित है और हल्द्वानी के लालकुआ में जो है पहला एरोमेटिक गार्डन बना है, जो कि भारत का पहला गार्डन है। तो एरोमेटिक गार्डन का मतलब है फूल से बनाया हुआ गार्डन, ठीक है। यहाँ 140 सुगंधित प्रजातियां जो है फूलों की प्रजातियां लगाई गई हैं। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में जारी वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 71 स्थान पर है, ठीक है। तो वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021 में भारत 71 स्थान पर है। इसमें आयरलैंड ने टॉप किया है। अगर बात करें हाल ही में जारी विश्व भुखमरी सूचकांक की, तो भारत की उसमें रैंक थी 101, ठीक है, 101 रैंक थी और आउट ऑफ 116 कंट्रीज। विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है और 16 अक्टूबर 1945 को एफ ए ओ की स्थापना हुई थी, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर है आपका रोम इटली में। इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर को और इसीलिए 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। इससे पहले एक सूचकांक और जारी होता, नवाचार सूचकांक, वैश्विक नवाचार सूचकांक, इसमें भारत की रैंक 46 थी, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के रिटबर्ग संग्रहालय में भारतीय अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी स्विट्जरलैंड, ठीक है। तो रिटबर्ग संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? स्विट्जरलैंड में। यहीं पर भारतीय अनुसंधान कला केंद्र, ठीक है, ये है भारतीय अनुसंधान कला केंद्र, इसकी स्थापना की गई है, ठीक है। तो स्विट्जरलैंड में देखिए बहुत सारे इंस्टीट्यूशन हैं जिनके हेडक्वार्टर हैं, जैसे I L O international labour organisation, इसका मुख्यालय है जिनेवा में, ठीक है। ओलंपिक समिति का मुख्यालय है ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का भी मुख्यालय है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका भी मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। फीफा का मुख्यालय भी स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। अगला है, किस देश ने 2021 का उबेर कप जीता है? तो 2021 में उबेर कप जीता है चीन ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। उबेर कप किससे संबंधित है? तो ये बैडमिंटन से संबंधित है और आपको ये याद रखना है विमेंस बैडमिंटन से संबंधित है। विमेंस बैडमिंटन का टूर्नामेंट है उबेर कप, जिसको हाल ही में चीन ने जीता है और इसका आयोजन डेनमार्क में होता है, ठीक है। और थॉमस कप देखिए ये भी बैडमिंटन से संबंधित है, इसको हाल ही में इंडोनेशिया ने जीता है चीन को हराकर 2021 में। ये दोनों कप आपको याद रखना है बैडमिंटन से संबंधित कप हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सा जिला 100% टीकाकरण दोनों डोज करने वाला देश का पहला जिला बना है? तो दोनों डोज लगाने वाला 100% टीकाकरण ये बना है पहला जिला किन्नौर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश का किन्नौर, इसने 100% दोनों डोज लगा दिए हैं जो योग्य है उनको, ठीक है, सभी को नहीं, जो 18 प्लस है उनको जो है, जो योग्य है जिनको लगाया जा सकता है उनको 100% टीका करने, टीकाकरण करने वाला हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला पहला जिला बना है, ठीक है। अगर बात करें कौन सा गांव है ऐसा, तो गांव है वेयान गांव जो कि जम्मू कश्मीर का है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। टीकाकरण अभियान कब शुरू हुआ था? 16 जनवरी 2021 को शुरू हुआ था और पहला टीका किसको लगा था भारत में? मनीष कुमार को जो है पहला टीका लगाया गया था।
नेक्स्ट है 16 अक्टूबर 2021 को किसका सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। ठीक है, तो एनएसजी की स्थापना हुई थी 1984 में 16 अक्टूबर को। ठीक है, तो 16 अक्टूबर को ही इसका स्थापना दिवस मनाया गया, सैंतीसवां स्थापना दिवस। इसके वर्तमान में महानिदेशक हैं एम ए गणपति। ठीक है, एम ए गणपति वर्तमान में इसके महानिदेशक हैं। नेक्स्ट है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का बावनवां संस्करण 52 नंबर का एडिशन जो है किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो देखिए इसका जो बावनवां संस्करण होगा वो होगा गोवा में। ठीक है, इससे पहले जो 51 नंबर का होता ये भी गोवा में होता, और जो 52 नंबर का होगा ये भी गोवा में होगा। और भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य कौन सा है? ये भी गोवा है। हर घर जल में भारत का पहला राज्य कौन सा है? ये भी गोवा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा जो है भारत का सबसे छोटा राज्य है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 20 अक्टूबर को। हर साल 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। अगर राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस की बात करें तो 29 जून को मनाया जाता है। ये मनाया जाता है पीसी महालनोबिस के जन्मदिन पर। ठीक है, तो 29 जून को मनाया जाता है राष्ट्रीय और 20 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व सांख्यिकी दिवस। अगला है, हाल ही में भारत की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? तो इसका सही जवाब है option number C, Divya Deshmukh. ठीक है, ये जो है 21वीं ग्रैंड मास्टर बनी है महिला। ठीक है, और पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन थी? ये थी विजय लक्ष्मी। पुरुष की बात करें तो 70 नंबर के हाल ही में ग्रैंड मास्टर बने हैं, कौन बने हैं? आर राजा ऋत्विक। ठीक है, इससे पहले कौन थे? 69 नंबर के, वो थे हर्षित राजा। तो इन दोनों का नाम भी आपको रखना है। और भारत के पहले ग्रैंड मास्टर थे विश्वनाथन आनंद। और ग्रैंड मास्टर किससे संबंधित है? चेस से संबंधित है। अगले क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना की शुरुआत की है? तो इसका सही जवाब है option number D, Madhya Pradesh सरकार ने। ठीक है, तो मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना की शुरुआत की है। मध्य प्रदेश सरकार की योजना है एक जिला एक शिल्प अभियान, संकल्प अभियान, ये भी मध्य प्रदेश का है। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। मुख्यमंत्री है वर्तमान में यहाँ पे शिवराज सिंह चौहान। और गवर्नर इंपॉर्टेंट है, रिसेंट में ही अपॉइंट हुए हैं छगन भाई मंगू भाई पटेल यहाँ के गवर्नर हैं। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएससी यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस की चौथी महासभा की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो इसकी अध्यक्षता की गई आर के सिंह। ठीक है, ये भारत के वर्तमान में नवीकरणीय मंत्री हैं आर के सिंह, इन्हीं के द्वारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस की चौथी महासभा की अध्यक्षता की गई। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात करें तो 2015 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है इसका? हेडक्वार्टर स्थित है इसका गुरुग्राम हरियाणा में। ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला कृषि आधारित सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है, तो ये जयपुर में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 94 अकादमी पुरस्कार जो 94 ऑस्कर अवार्ड होंगे उसमें भारत की तरफ से कौन सी फिल्म को आधिकारिक एंट्री मिली है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी कुंजांगल को, ठीक है। इसको जो है ऑफिशियल एंट्री मिल चुकी है भारत की ओर से। तो जो 2022 में फिल्म जाएगी भारत की ओर से वो है कुंजांगल, ठीक है। इसको ऑफिशियली एंट्री मिल चुकी है। 2021 में कौन सी थी? 2021 में थी जलीकट्टू, ठीक है। जलीकट्टू 2021 में थी और 2022 में होगी कुंजांगल। 93 ऑस्कर अवार्ड जो हुए थे उसमें बेस्ट फिल्म कौन सी थी? तो उसमें थी नोमैडलैंड, ठीक है। नोमैडलैंड जो है 93 ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट फिल्म थी। तो इस क्वेश्चन से आपको इतना याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला पहला राज्य बना है? तो इसका सही जवाब है option number C Himachal Pradesh, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश जो है दालचीनी की संगठित खेती करने वाला पहला राज्य बन गया है। और Himachal Pradesh 100% LPG gas connection provide करने वाला भी पहला राज्य था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, एड्यूर मिर्च और कुटियट्टूर आम जो हाल ही में खबरों में है, ये किस राज्य से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक केरल से संबंधित है। और अक्टूबर 2021 में इनको जीआई टैग दिया गया है। किसको किसको? एड्यूर मिर्च और कुटियट्टूर आम को, ठीक है। किस राज्य से संबंधित है? केरल से संबंधित है। और जीआई टैग का अधिनियम कौन सा है? 1999 का अधिनियम है। जो पर्टिकुलर किसी एरिया में कोई चीज़ फेमस होती है तो वहाँ पर जीआई टैग दिया जाता है 10 सालों के लिए, ठीक है। और पहला जीआई टैग कब दिया गया था? 2004 में। किसको दिया गया था? दार्जिलिंग की चाय को, ठीक। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक है 90, ठीक है। तो चार क्वार्टर में ये हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया जाता है और जो क्वार्टर थर्ड है इसमें भारत की रैंक है 90, ठीक है। ये आपको याद रखना है, 90 रैंक पे है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत, ठीक है। इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है हमें कौन सा, कौन से देश का पासपोर्ट कितना स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, और उस पासपोर्ट को कितने कंट्रीज में वीजा इजीली मिल जाता है, इससे हमें पता चलता है, ठीक है। तो पहले स्थान पर कौन है? वो है जापान और सिंगापुर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है जापान और सिंगापुर, और जो अंतिम स्थान पर है वो है अफगानिस्तान। नेक्स्ट है, बतुकम्मा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो बतुकम्मा उत्सव मनाया जाता है तेलंगाना में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। तेलंगाना में बतुकम्मा उत्सव राज्य की महिलाओं, महिलाओं द्वारा मनाया जाता है और ये फूलों से संबंधित त्योहार है या फ्लावर फेस्टिवल इसको आप कह सकते हैं। बतुकम्मा उत्सव आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 अक्टूबर 2021 को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 89वां जो है स्थापना दिवस मनाया है भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स ने। कब मनाया है? 8 अक्टूबर 2021 को, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 8 अक्टूबर 1932 को इंडियन एयरफोर्स की स्थापना हुई थी, इसीलिए 8 अक्टूबर को एयरफोर्स डे के रूप में मनाया जाता है। वर्तमान में एयरफोर्स के चीफ कौन है? विवेक राम चौधरी, ये आपको याद रखना है, रिसेंट में ही अपॉइंट हुए हैं। ये वर्तमान में भारतीय वायुसेना के चीफ हैं और उप प्रमुख कौन है? संदीप सिंह वर्तमान में उप प्रमुख है, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी ओस्लो में, ठीक है। तो विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021 कहाँ हुआ है? ये हुआ है ओस्लो में, 2 से 10 अक्टूबर के बीच में हुआ था। और ओस्लो कहाँ की राजधानी है? नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया धरती पर टेस्ट पर शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो इसका सही जवाब है option number C Smriti Mandhana, ठीक है।
स्मृति मंधाना जो है ऑस्ट्रेलिया की धरती पर टेस्ट शतक बनाने वाली भारत की पहली महिला जो है बन गई है, ठीक है। और पिंक बॉल से, ठीक है, पिंक बॉल से सेंचुरी मारने वाली ये पहली महिला है भारत की, ठीक है। और मिताली राज जो कि भारत की कैप्टन है, ये जो है बीस हजार रन बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर हैं, ठीक है। इंटरनेशनल क्रिकेट में बीस हजार रन बनाने वाली पहली महिला कौन है, क्रिकेटर कौन है, वो है मिताली राज। नेक्स्ट है, भारत के उपराष्ट्रपति ने राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय योगदान के लिए लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोली पुरस्कार प्रदान किया। तो ये किसे प्रदान किया है? इसका सही जवाब है option number A Nirod Kumar Barua को, ठीक है। तो इनको जो है राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय योगदान के लिए जो है इनको जो है 2021 में गोपीनाथ बारदोली पुरस्कार दिया गया, ठीक है। गोपीनाथ बोरदोलोई कौन थे? ये असम के जो है पहले मुख्यमंत्री थे, ठीक है। असम के पहले मुख्यमंत्री थे गोपीनाथ बोरदोलोई और इन्हीं के नाम पे पुरस्कार है और 2021 में दिया गया है निरोध कुमार बरुआ को, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक है 101, मैंने आपको पहले बताया अभी, आउट ऑफ 116 कंट्री, ठीक है। तो काफी बेकार हालत है इंडिया की और नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, पाकिस्तान जो है भारत से आगे है इस लिस्ट में। अगला प्रश्न है, कोलकाता नाइट राइडर केकेआर को 27 रनों से हराकर कौन सी टीम ने आईपीएल 2021 की ट्रॉफी जीत ली? तो इसका सही जवाब है Chennai super king, option number B, ठीक है। तो केकेआर को जो है सीएसके ने जो है 27 रनों से हराया और ये ट्रॉफी किसने जीती है आईपीएल 2021 की? चेन्नई सुपर किंग ने, ठीक है। और सीएसके का ये चौथा आईपीएल खिताब है, सबसे ज्यादा बार आईपीएल ट्रॉफी किसने जीती है? मुंबई इंडियंस ने 5 बार, ठीक है। 2021 में पर्पल कैप किस, किसको मिला था? ये मिला था हर्षल पटेल को, ठीक है। हर्षल पटेल को सबसे ज्यादा विकेट दिए थे। और ऑरेंज कैप किसको मिला था? ऋतुराज गायकवाड़ को, चेन्नई सुपर किंग के हैं, इन्होंने सबसे ज्यादा रन बनाए थे, ठीक है। ये आपको याद रखना है। और ये इसका फोर्टीन एडिशन था, इससे पहले थर्टीन एडिशन किसने जीता था? जो कि 2020 में हुआ था, मुंबई इंडियंस ने। अगला है, हाल ही में भारत सरकार ने किस कंपनी को महारत्न का दर्जा दिया है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number D, power finance corporation, ठीक है। तो देखिए पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है भारत की ग्यारहवें नंबर की महारत्न कंपनी है। इससे पहले 10 महारत्न कंपनीज थी और 14 जो है नवरत्न कंपनीज है, ठीक है। ये आप, आपको याद रखना है, 14 नवरत्न है और पहले 10 महारत्न थी, अब एक और हो गई है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, अब 11 महारत्न कंपनीज हो गई है भारत में। अगला है, 11 अक्टूबर 2021 को फीफा ने अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का शुभंकर का अनावरण किया है। तो क्या है 2022 में जो अंडर 17 महिला विश्व कप होगा वो होगा भारत में, और इसका शुभंकर क्या है? ईबा, ठीक है। ये एशियन शेरनी है ईबा, ये जो है 2022 में अंडर 17 फीफा विश्व कप जो कि भारत में होगा, इसका शुभंकर होगा या मैस्कोट होगा, ठीक है। मिराई तो वो क्या है, टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर था, और सोमाइटी जो है टोक्यो पैरा ओलंपिक का शुभंकर, शुभंकर था, ठीक है। तो ये दोनों भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, international day of girl child 2021 कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है 11 अक्टूबर को, ठीक है। इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर को जो है हर साल international day of girl child मनाया जाता है। अगर बात करें राष्ट्रीय बालिका दिवस की तो 24 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय बालिका दिवस, और इसी दिन जो है एक दिन के लिए सृष्टि गोस्वामी को उत्तराखंड का सीएम बनाया गया था। और 2021 में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस की थीम क्या है? तो डिजिटल पीढ़ी हमारी पीढ़ी, यानी कि डिजिटल जनरेशन आवर जनरेशन।
नेक्स्ट है 12 अक्टूबर 2021 को किस संस्था आयोग का 28वां स्थापना दिवस आयोजित किया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। इसकी स्थापना कब हुई थी? 12 अक्टूबर 1993 को, इसीलिए 12 अक्टूबर को इसका 28वां स्थापना दिवस मनाया गया है, ठीक है। और एनएचआरसी अब की बात करें तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की, यानी कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की, तो देखिए 1993 के अधिनियम के तहत इसकी स्थापना 12 अक्टूबर 1993 को हुई थी। विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को हर साल विश्व मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला है अक्टूबर 2021 को astronautical society of India ASI द्वारा प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया? तो इसका सही जवाब है option number C, G Satish Reddy को, ठीक है। ये जो है डीआरडीओ के हेड है वर्तमान में। डीआरडीओ यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना कब हुई थी? 1958 में। इसके वर्तमान में चीफ कौन है? जी सतीश रेड्डी। इन्हीं को जो है 2021 में आर्यभट्ट पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है मेरा घर मेरा नाम योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो ये सरकार है पंजाब, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। हाल ही में पंजाब सरकार ने मेरा घर मेरा नाम या नामक योजना शुरू की है, ठीक है। पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में? चरणजीत सिंह चन्नी, रिसेंट में ही बने हैं, तो इनका नाम भी आपको रखना है। अगला है भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सत्रहवां संस्करण जिसका नाम है युद्ध अभ्यास 2021 कहाँ हुआ है? तो भारत और अमेरिका के बीच जो है एक्सरसाइज है युद्ध अभ्यास, ये हाल ही में हुआ है अलास्का में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए इसका नाम ही है युद्ध अभ्यास, और किस किस के बीच होता है? भारत और अमेरिका के बीच, और ये इसका 17 एडिशन है, और ये कब से कब तक चला है? 15 से 29 अक्टूबर तक, ठीक है। जो कहाँ पर हुआ ये आपको रखना है अलास्का में। अलास्का, अलास्का कहाँ पर स्थित है? ये अमेरिका में है, 50 स्टेट है अमेरिका में, उसका एक स्टेट है अलास्का। नेक्स्ट है 13 अक्टूबर 2021 को देश में समग्र और एकीकृत बुनियादी ढांचे के विकास के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन सा मास्टर प्लान शुरू किया है? तो पीएम गति शक्ति, ये आपको रखना है। तो PM Gati Shakti national master plan जो है 13 अक्टूबर 2021 को लॉन्च किया है किसने? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। इसका उद्देश्य क्या है? लॉजिस्टिक लागत को कम करना और अर्थव्यवस्था को बढ़ाने के लिए बुनियादी ढांचे का विकास करना और एक डिजिटल मंच तैयार करना जो भारत के सभी मंत्रालय हैं, 16 मंत्रालय को जोड़कर, ठीक है। और इसमें टोटल खर्चा आएगा 100 लाख करोड़ का। नेक्स्ट है अक्टूबर 2021 को कहां पर भारत के पहले अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर का उद्घाटन किया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, जयपुर में, ठीक है। तो भारत का पहला अटल इनोवेशन कम्युनिटी सेंटर का उद्घाटन जो है जयपुर में किया गया। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। और किसके द्वारा किया गया है? ये किया गया है नीति आयोग के द्वारा, ये भी आपको याद रखना है। तो ये थे इंपॉर्टेंट 35 करंट अफेयर के क्वेश्चन अक्टूबर मंथ के। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.